ओ माई गॉड क्या सच में आज भी जिन्दा है भगवान हनुमान कैमरे में कैद हुई है ये फोटो हलो दोस्तों आज हम लेके आएं एक इंट्रेस्टिंग टॉपिक तो चलिए बिना किसी देरी के सुरू करते हैं कहा जाता है कि दुनिया में 33 करोड देवी देवताओं का वास है इनी में से है हनुमान भगवान जैसे हर भगवान का दिन होता है ठीक उसी तरह हनुमान जी का भी दिन मंगलवार होता है इस दिन लोग हनुमान जी की विशेज अराधना करते हैं और ब्रत भी रखते हैं लेकिन क्या आपने ये सुना है कि आज भी हनुमान जी धरती पर भिराजमान है सायद नहीं लेकिन आज हम आपको हनुमान जी की इस दुरलव तस्वीर के बारे में बता रहे हैं जिसके बारे में कहा जाता है कि मान सरोर की यात्रा के दौरान एक भक्त ने उनकी ये फोटो अपने कैमरे में कैद की थी हाला कि उसके बाद उसके प्राण निकल गए थे इस घटना के बारे में कहा जाता है कि तीन दोस मान सरोर की यात्रा पे निकले थे इन में से एक हनुमान जी का बहुत बड़ा भक्त था वे हमेशा हनुमान जी के आराधना करता था उसे इस बात का जानने की जिग्यासा थी कि आखिर हनमान जी का असली स्वरूप क्या है उसकी मानसरवर यात्रा का उद्देश ही हनमान जी की खोश थी बताये जाता है कि कई तिनों की यात्रा के बाद एक दिन वो मानसरवर तलाप के पास पहुंचे उनमें से एक को एक लंगूर की आकरिती दिखी जो बड़ी तेजी से हिमाले की पहाडों की तरफ जा रही थी तीनों दोस्त उस आकरिती का पीछा करने लगे लेकिन उस तक पहुंच नहीं पाए इसके बाद उन्होंने पहाडों और गुफाओं में हनमान को ढूडने की यात्रा सुरू कर दी वही हनमान की खोज में हनमान भक्त को एक गुफा में आती हुई तेज रौसनी दिखाए थी वही रौसनी का पीछा करते वे गुफा में पहुंचे लेकिन भक्त ने तुरंथ ही अपना कैमरा निकाला और फोटो कीचली बताय जाता है कि फोटो कीचने के बाद ही लड़के के प्राण और उसके सरीर से निकल गये थे और हाना कि इसके बाद उसे हस्पताल ले जाया गया था लेकिन डॉक्टरों के लिए भी ये मौत रहसमे थी इसके बारे में डॉक्टर भी नहीं बता पैं कि उसकी मौत कैसे हुई है इसके बाद उसके दोस्तों ने कैमरे का रोल निकलवाया और उसकी फोटो बनवाई जिसमें हनमान जी की एक तस्वीर सामने आई इस फोटो में वे गरंथ पढ़ते वे दिख रहे थे ये गरंथ कोई और नहीं बलकी रामायन है दोस्तों यह इंटरस्टिंग फैक्ट जानके आपको कैसा लगा दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करना ना भूले और अगर आपको ऐसी इंटरस्टिंग फैक्ट वीडियो चाहिए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन आन कर दे ताकि आपको हर वीडियो की नोटिफिकेशन मिल पाए और आपके कोई सुझा और राय है तो हमें कॉमेंट सेक्षन में बताना ना भूलिए थैंक यू